हेलो अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे, हम भी सारे ठीक हैं। अल्लाह पाक आप सबको ठीक ठाक रखे। तो ये मॉर्निंग है और ये देखें जी आज वेदर जो है ना बड़ा ज़बरदस्त है और बारिश भी हो रही है बाहर। तो जब मौसम इस तरह का होता है तो सच्ची आलू वाले पराठे और नान शान खाने को ना बड़ा दिल करता है। तो साथ दिल करता है कि कोई मीठा वगैरह भी बना हो। तो मैं आज नाश्ता भी जो है ना अपना नान से ही कर रही हूँ शुरू। नाश्ता मैं नान का ही करूँगी क्योंकि नान मैंने फ्रीज़ करके रखे थे, उस दिन लेके आए थे तो बच गए थे काफ़ी। तो मैंने फिर वो ना उनको ना शॉपर में डाल के तो फ्रीज़र में रख दिया था। तो जब दिल करे आप निकाल के फिर गर्म भी कर सकते हैं इस तरह। तो माश दाल भी पड़ी थी मेरे पास लेफ़्ट ओवर, तो आज मेरा दिल था कि मैं नान गरम करूं और साथ दाल के ना ये नान और दाल इंजॉय करूं, साथ चाय मैंने रखी है अपने लिए। तो देसी नाश्ता करने का भी अपना ही मज़ा है और साथ कभी आलू वाला पराठा हो गया बारिश के मौसम में या पकौड़े वगैरह हो गए, चलें वो भी बनाएंगे किसी दिन खैर। तो इतना वैसे आयल खाना भी नहीं चाहिए, लेकिन ये है कि इस तरह के मौसम में ना दिल भी तो करता है ना इस तरह की चीज़ें खाने को। तो मैंने थोड़ा सा आयल डाल दिया और साथ में पानी डाल के ना इसको गर्म कर रही हूँ, क्योंकि फिर पानी जब डालते हैं ना साथ थोड़ा सा तो बड़ा सॉफ्ट हो जाता है। बिल्कुल आप हल्की आंच पे इसको करें, तेज़ अगर आंच होगी ना तो वो ज़्यादा छींटे भी ऊपर उठते हैं और फिर वो जल जाता है नीचे से, सही तरह गर्म भी नहीं होता। दाल भी मैंने गर्म कर ली है और साथ मेरी चाय भी जो है ना बन गई है। अब मैं अपना नाश्ता जो है ना बड़े मज़े से करूँगी। आज जिसने नान और दाल इंजॉय करनी है मेरे साथ आके नाश्ता करें। तो सच में बड़ा मज़ा आया था नाश्ता करने का, दाल का और नान का। आज तो वो ना पाकिस्तान में जब शादियाँ वगैरह होती हैं तो जो नान बच जाते हैं तो अगले दिन वो गर्म करके खाए जाते हैं ना, वो बड़ा टेस्ट आता है। तो आज मुझे भी सच्ची पाकिस्तान की याद आ रही थी कि ज़ाहिर सी बात है हर बात पे हम पाकिस्तान को तो नहीं भूल सकते, अपने मुल्क को याद करते हैं। तो नाश्ता मैंने कर लिया था और किचन को मैंने क्लीन किया। तो ये मेरे हस्बैंड ना रात को ग्रॉसरी लेके आए थे। उस दिन मंथली ग्रॉसरी दालें वगैरह तो उस दिन ले आए थे, तो बाकी जो सामान रहता था वो आज लेके आए। फ्रूट वगैरह और अंडे तो ये वीकली तो आते ही आते हैं, लेकिन जो चीनी हो गई इस तरह मैदा आयल ये इस तरह की चीज़ें जो थी ना वो ख़त्म थी। तो ये लहसुन भी इनको ना ऑफ़र पे मिल गया तो ये काफ़ी सारा ही उठा लेके आ गए हैं। अदरक लेके आए हैं और ये बगोट वगैरह बच्चों के फ्रूट्स लिए हैं और साथ इन्होंने जो जो चीज़ें चाहिए थी ये रैप मैं लेके आती हूँ कि बच्चे स्कूल जाते हैं या घर में कभी ज़रूरत पड़े तो फिर ना ये इस्तेमाल कर लेती हूँ। अदरक भी इन्होंने काफ़ी सारा ले लिया क्योंकि लहसुन अदरक जो है ना मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ सालन में।
मशरूम लिए वाइट और साथ ये लेके आए ये स, हरा प्याज। ये तो ऑमलेट में डलना ही डलना है डेली, इसके बगैर तो ऑमलेट जो है ना ना कंप्लीट नहीं होता। तो फाउल लेनी थी, एलुमिनियम फाउल ली है, साथ ये बच्चों के स्नैक्स वगैरह लिए थोड़े बहुत इन्होंने। तो ये रात को जब आए हैं तो आ, काम से फ़ारग हो के तो उसी वक्त ये ग्रॉसरी ले आए थे और मैंने कहा चलें ले आए जो आपको मैंने फिर चीज़ें ना फिर मैं इनको सेंड कर देती हूँ कि ये ये चाहिए मुझे तो ये ले आना आप। ये नुटेला लेके आई हैं, ये खुद लेके आए, मैंने लेके आई। ये ना बड़ी देर बाद हमारे घर में आई क्योंकि मैं पहले बहुत लेके आती थी तो बच्चे इतनी खाते हैं ना, खाते थे बल्कि तो छोटे बेटे के दांत जो है ना इतने ख़राब हो गए थे तो वो ना हम डॉक्टर के पास गए तो दांतों में ना स्टेन लग गए थे ब्लैक, तो उसने ना पता नहीं मशीन के साथ ना दांतों की जो सफाई की है ना तो सारे इसके आगे वाले फ्रंट वाले दांत जो है ना थोड़े से ख़राब हो कर दिए ना उसने। तो मैंने फिर उस दिन से तो घर में लाना ही बंद कर दी थी। तो इनको कभी कभी शौक़ चढ़ता है कि ये इनको भी बड़ी पसंद, तो बच्चे आज देख के जैसे उनकी ईद हो गई थी <laughs> कि आज फिर नुटेला आ गई है। मैंने कहा ठीक है। तो जैम तो छोटा बेटा मेरा बिल्कुल भी नहीं खाता, बड़ा खाता है तो, लेकिन नुटेला दोनों को बड़ी पसंद है। लेकिन ये वाइट और दूसरी है केली चॉकलेट नहीं है तो ये फिर टेस्टी लगती है, लेकिन ये है कि मीठा तो मीठा, दांत फिर ख़राब हो जाते हैं बच्चे जब खाते हैं। तो ये वाला शुगर का जो ना ये वाइट वाला रात को बैग खींच के ना इन्होंने ऐसे किचन में रखा है सामान वाला, तो ये ना फट के नीचे ऊपर था तो ये नीचे सांस <laughs> करके ना गिर रहा था। तो मैं इनसे कह रही थी, मैंने कहा पता नहीं किधर से आवाज़ आ रही है। ये अंदर आए हैं, मैंने कहा लगता है फ्रिज में से ना गैस जो है ना लीक हो रही है, तो ये फ्रिज को खोलें कभी कुछ करें देखें, कहते इधर से आवाज़ नहीं आ रही, ये आ किधर से रही है। जब हमने देखा तो ये चीनी नीचे ना गिर रही थी, तो हम इतना हंसे, मैंने कहा ये देखिए हम इधर उधर देख रहे हैं कि किचन में आवाज़ किधर से आ रही है। तो बाकी ये ब्राउन शुगर चाहिए थी, जितने मुझे पैकेट चाहिए थे मैं उन्हें उतने मंगवाए, कुछ मेरे पास पड़े थे पहले, तो फिर मैं उसी हिसाब से मुझे पता होता कि एक महीने की ग्रॉसरी जो है ना कितनी आनी है और कौन सी चीज़ कितनी इस्तेमाल होनी है, तो वो फिर मैं उसी हिसाब से मंगवाती हूँ। तो ये साथ फ्लोयर के हम यूज़ करते हैं टिशू वॉशरूम के लिए भी और किचन के जो हैं। और ये आठ का पैक था, ये लेके आए और साथ ये इनको सर्फ मिल गया था, तो ये ऑफ़र पे था, ये भी काफ़ी बड़ा वाला पैक था, तो काफ़ी टाइम ना निकल जाता है फिर अगर आप इस तरह चीज़ ले आते हैं ना का, तो मेरा तो काफ़ी टाइम गुजर जाता है ना फिर इस तरह ना, तो फिर बार बार नहीं जाना पड़ता लेके और ये चीज़ सर्फ ख़त्म हो गया या कुछ। तो बाकी चलें you know normally चीज़ें ख़त्म होती वो तो फिर लेके आते ही हैं। तो अब मैंने पुदीना जो कल लीड लगा के इसको रखा था तो आज मैंने इसको निकाला है। अब मैंने इसको ना बैग में डाल के इसको ऐसे रख देना, जब आपका दिल करे आप इस तरह क्यूब एक डालें दो डालें, आप चटनी बनाएं फ़ौरन से, तो काम जो है ना बड़ा शॉर्टकट तरीके से हो जाता है।
फ़िश को मैंने उस दिन मसाला लगाया था तो ये आज मैंने इसको निकाला है क्योंकि फ्रीज़ कर दिया था तो कभी कुछ पका लिया, कभी कुछ, इसकी बारी नहीं आई। तो फिर मैंने कहा चलें आज इसको बना लेती हूँ। साथ मैंने आलू थोड़े से काट के ना मिक्स कर दिए। काफ़ी मसाला था अंदर, मैंने कहा वो बचा रहेगा, साथ आलू भी बेक कर लेती हूँ ऐसे। फ़िश को मैंने इस तरह सारी को लगा दिया और साथ मैंने आलू भी रख दिए और बड़ी मज़े की बनी थी। उस दिन मैंने इसके अंदर ना वो फोक के साथ जो होल किए थे ना, मसाला यकीन करें इसके अंदर तक गया था और इतनी ये खट्टी बनी थी और स्पाइसी, बिल्कुल भी अंदर से ये ना फीकी नहीं थी। आप ज़रूर ट्राई करना इस तरह फोक के साथ ना अंदर होल करके फिर आप इसको मैरिनेट करना। तो मैं पहले बनाती थी लेकिन वो बाहर से ना आ, मसाला बाहर ही रहता था, अंदर नहीं जाती। मैंने अच्छी तरह से दोनों साइडों से ना होल किए थे तो वो अंदर तक जो ना मैरिनेशन गई है इसके। टू ट्वेंटी पे मैंने इसको गर्म कर लिया था और फिर मैंने इसको अंदर रख, इधर मुझसे पकड़ा नहीं जा रहा था, एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ा था और दूसरे हाथ से ना वो कभी ऊपर कभी नीचे जा रही थी। तो फ़िश भी बेक हो गई और आलू भी। और ये देख लें जी फाइनल लुक। साथ मैंने ब्रोकली थोड़ी सी स्टीम कर ली थी, प्याज मैंने थोड़ा सा रखा साथ ना, बच्चे ये ब्रेड खा लें, बगोट टाइप लेके आई थी मैं, तो बच्चों को ये अच्छे लगते हैं, साथ इस तरह ले लेंगे जिसने खाना हुआ। तो चलें जी, ये थी मेरी आज की वीडियो। मुझे और मेरी फैमिली को दें इजाज़त, दुआओं में याद रखें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।